किया आपने कभी सोचा है कि एक मजदूर आदमी या एक नॉर्मल आदमी जो है वो क्रोड़ बती बन सकते हैं? नहीं ना, लेकर ऐसा हकीकत में है कि एक मेरा जो ये भाई है ये क्रोड़ बती बन गया, वो कैसे? मैं आपको दिखाता हूँ इसकी बिजली की जो बिल आई है अबी वो तकरेबन 42 क्रोड और आगे जितना 30 लाग तो सम्थिंग आगे जितने भी अमाउंट है वो इसकी बिजली की बिल आई है मैं तो जा रहा था ऐसे महौर जा रहा था तो रास्ते में मिलके मैंने पुछा कहा जा रहे तो बोल रहे थे कि हम वहाँ पे बिजली की बिल जमा करवाने जा रहे है और यह बिजली की जो बिल है इनके वालिद सब के नाम आई है जिनका नाम गुलाम हुसैन है मेरे पडोसी ह एक मजदूर आदमी है और उनकी बिल है वो तकरीबन करोडों में आ रही है एक तो उता है न भानलो लाक वो उसमें कुछ नी बनता है तो क्रोडों में आ यह अब यह पता नहीं यह जो बिजली का जो मैकमा उसकी गलती है या कहीं क्या हुआ है कुछ सीम इतने बड़ी इमांट तो कहीं नहीं आ सकती मैं अभी आपको बिल दिखाता हूं यह बिजली की बिल यह देखें आप नाम पड़ें और यह पूरा अड्रस और यह है जो फाइनल जो इमांट है यह देखो यहां पर यह इनका जो अगर देखो अगर ड यह इतने बड़ी गलती भी कैसे हो सकती है चलो अगर सो में जो चीज़े वह घुड़ारों में जा सकते हैं लेकर यह डिरेक्ट एक 10 डिजिट के अंदरी मानलो तो 2 डिजिट के अंदर हैं कोई रखम हो तो उसको डिरेक्ट क्रोड़ों में अगर कर दें तो वह कैसा हमने सिर्फ तीन बलब जो हैं जल रहे हैं अच्छा उसके अलावा कुछ नहीं बस वहीं उनकी तीन बलब की इतनी क्रोड़ों में भी लागई अच्छा तो अभी आप आफिस में जाओगे तो वहां पर बात करोगे चलो बात करते हैं देखते हैं क्या होता है क्या नहीं वह इतना क्रोड होगा इतना पैसा आपके पास इतने रखम तो सोचने में भी टाइम लगता है सही बात बोलिए इतनी रखम जो है यह तो मनलब सोचने में भी टाइम लगता है और मैंना खुद जो इसको रीडिंग किया लेकिन पहले वन्स टेंस हंडर्ड थोजन ऐसे करके फ सो पाइंच सो द्याड़ी लगा रहे हैं तो एकदम से क्रोडों में हो जाएगा यह भी ना मैकमा भी पता नहीं कहां से कहां और क्या कुछ कर रहा है इसकी कुछ समझ नहीं आ रही है